तो पिछले वीडियो में जो है वो टू डिग्री ओफीडम के बारे में डिसकस किया था और यह समझने की कोशिश किती एक्जांपल के साथ कि टू डिग्री ओफीडम होता क्या है ठीक है तो आज हम आपको उससे रिलेटेड एक प्रॉब्लम ले रहे हैं और आपको सम्झाने की कोशिश करेंगे कि इससे क्याओ हो रहा कैसे हम फ्रिक्वेंशी दूसी जो है को फाइंड आउट कर रहे है त्व डिफेरेंट डिफेरंट फ्लोर पे अलग अलग अगे ही है आप दे एक प्रॉब्लम लिया है ए इस पर फीक है एक मॉडल लिया है जिसमे टू स्टोरी फ्रेम दिखाया गया है यह फर्स्ट स्टोरी है जिस पर 30 टन का लोड है और सेकंड the natural frequency assuming the beam column joint to be rigid हमको natural frequency क्या है वो find out करनी है क्या होगी और beam column के बीच जो है जो joint है उसको जो है हम rigid लेके चल रहे हैं for the following data तो सबसे पहले data क्या है आप देखिए dimension of column जो है 250 to 250 given है देखिए 250 to 250 column story height जो दिया है है वो three meter की दिया हुआ है और stiffness जो है के की वैलू दिया 12 वी आई अपन HQ तो पहले हम problem को solve करें से पहले हम इसको पूरी अच्छे तरह से समझ लेते हैं कि यह क्या कहना चाहता है ठीक है ना क्योंकि समझना सबसे ज़रा ज़रूरी है पहले उसके बाद solve तो हम उसको उसके पार इसको कर सकते हैं तो सबसे पहले जो है कि अच्छे वन मिनट तो सबसे पहले देखिए के की वैलू चुकी प्रॉब्लम में गीवन एक वैल वी आई अपन सबसे पहले के की वैलू को यहां पर जो इस्टिपनेस है तो जैसे ग्राउंड से कनेक्टेड है यह पूरी बिल्डिंग जो है किसका कनेक्शन ग्राउंड से है तो इसको हमने देखिए दूसरे फॉर्म में यहां पर बनाया है फीगर के साथ अगर आप मेरा वीडियो देखेंगे जिसमें हमने टू डिग्री अफ्रीडम एक्स्प्रेंड किया था तो वहां से समझ में आ जाएगा आपको कि जो फर्स्ट इस्टोरी है उसको मास को यहां पर कि हमने फीगर से समझाया है एम मॉन इसकोल टू थर्टी टन सेकेंड डिस्टोरी एंटू जो है उस अब आप इस इस स्ट्रक्चर को इस फॉर्म में भी बना सकते हैं तो स्प्रिंग के स्प्रिंग के फॉर्म में कनवर्ट कर सकते हैं क्योंकि यह जो कॉलम है एस इस प्रिंग काम करता है वह ध्यान दिजिएगा कि बिल्डिंग का जो एस एक कॉलम वाला पार्ट होता है वह की वैलू के लिए 12 भी आये पॉन हेज क्यूं इक है मॉडलास आफ एलास्टिक सिटी है आप पढ़े होंगे यह फॉर फाइफ सिक्स में इकी वैलू फाइफ थाउजन्ट अंडर रूड एफ सी के और एफ सी के कमान हमने 25 लिया हुआ या पर ठीक है ना तो एफ सी के के आप अब देखिए लूटन पर एलास्टिक सिटी या एलास्टिक मॉडूलस क्या है कि अमेजर्मेंट एक आफ स्टिफनेस आफ मटेरियल की इस्टिफनेस को मेजर करने का एक परामीटर है ठीक है ना कि किसी भी तो क्यों कि शचिफ्नेस को हम कैसे मेजर करेंगे क्या कितना वो क्यों है लग अलग मटेरियल के लिए मॉडला फेलास्टिक शिटी भी-डीफर होती होगी आप जानते होंगे ठीक है तो हम यहाँ पर सबसे पहले step 1 में क्या करेंगे कि moment of inertia find out करेंगे चुकि column के लिए i के लिए i हम क्यों निकाल रहे हैं यहाँ पर क्योंकि अगर आप यह देखें फार्मूला जो stiffness का है 12 विया यह upon hq तो हमको दो चीजों की सबसे पहले जर्मत पड़ेगी एक तो e की और दूसरा i की इसलिए हम यहाँ पर i को find out कर रहे है और i क्या है bdq upon 12 ओके हमारी i की value निकल गया गई यहाँ पर ठीक है ना एक बार आप देख लिए अच्छे से i की value आने के बाद हम हाइट हमको मालूम है यहाँ पर के ground floor से first story की हाइट और first story से second story की हाइट क्या है ठीक है हाइट 3 meter problem में given है कोई दिक्कत ही नहीं यहाँ पर ठीक है stiffness of each story जो है वो के होगी ठीक है इसकी stiffness के इसकी stiffness के total stiffness के plus k is equal to now 2k ठीक है तो k की value हमने यह पूट कर दी है डारेक्टली टू इन्टू के की वैलू जो है ट्वैल्वी है यह यह पॉन एच क्यूब इससे आगे हमारा 24 यह पूरी वैलू अमारी आगे ही अब जो है यह फाइंड आउट होने के बाद मास फर्स्ट इस्टोरी जो है वह 30 टन दिया हुआ है 30.1,000 केजी और मास अफ टॉप स्टॉरी जो है 15.1,000 केजी अब देखेंगे अब स्तिफनेश मैट्रिक्स और मास मैट्रिक्स तो हमने लास्ट वीडियो में आपको समझाया था कि स्तिफनेश मैट्रिक्स clair, mass matrix कैसे बनाते हैं और वहां से हम इसको इस value को इसके अंदर put up करेंगे, जो लोगो को दिक्कत है वो हमारा पिसला वीडियो देख सकते हैं, वहां चाहिस आपको समझ में आ जाएगा कि stiffness matrix मार्स माट्रिक्स कर से हमने फॉर्म किया ता और फिर जो है जैसे हbuilt है थल्य梯ारी स्टिफ़नेस माट्रिक्स की वैलु आ जाती है के की वैलु तो उसको हम इसमें पूट कर देंगे k1 प्लस tuh wise minus k2 माणेमस करो अता है था इस भी के टू आती है फिर आ ठीक है ना तो इस तरह पूट कर दिया हमने इसको M1 M2 को, ठीक है, फर्स्ट इस्टोरी वाला M1, सेकेंड इस्टोरी वाला M2, M1 M2, ठीक है, पूट कर दिया है यापने, उसके बाद देखिए, हमको क्या find out करना है, जान दिजेगा, for determination of natural frequency, तो यह हमारा फार्मूला है, K- omega square M, ठीक है ना, तो यहाँ से हम जो है, इसको value को put up कर रहा है सीधे, आप directly, अब देखिए, for determination of natural frequency, the determinant of the above matrix should be 0, तो हमने यह पहले K की value put कर दिया, minus omega square M की value matrix form में put कर दिया, और यह जो होना चाहिए, is equal to now, 0 के, उस simplify किया है हमने, और simplify करने के बाद, जो है, हमारे पास, एक equation बन करके आएगा, जब आप इसको solve करेंगे, ठीक है ना, जब इसको solve करेंगे, तो एक equation बन कर आएगा, और उस equation को solve करेंगे, omega 1 और omega 2 के लिए, तो हमारे पास, दो value आएगी, omega 1 आएगा, 11.884, और omega 2 की value आएगा, 28.690, ठीक है ना, तो क्या find out हुआ, कि omega 1 जो है, फर्स्ट फ्लोर के लिए natural frequency है, omega 2 उपर वाले फ्लोर के लिए natural frequency है, ठीक है, तो उपर वाले फ्लोर की frequency, ज़्यादा है, नीचे वाले फ्लोर की frequency कम है, आए, with respect to second floor, ठीक है, तो ये overall problem जो है, एक basic problem है, जो अक्सर exam में आती रती है, और कभी-कभी dimension बदल जाएगी, story height थोड़ा-थोड़ा vary कराते हैं, कभी-कभी 3.1 रख देंगे, कभी 3.2 तक भी रख देते हैं, story height को, तो वो अपने लिए वो tension की बात नहीं है, ठीक है, और इससे related कुछ problems और भी अपने next videos मेलेंगे, तो आप इसको अच्छे तरीके से समझ पाएंगे कि ये क्या कहना चाहता है, और क्या इसके advantage है, ठीक है, practical life में, आजकल, ठीक है, ओके, थैंक यू, ठीक है,